प्रिय विद्यार्थियों, आज एक और अपठित पद्यांश का अभ्यास करते हैं। अभ्यास करके फिर पेपर देने जाना चाहिए। अपठित को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। कई बार बच्चे सोचते हैं कि अपठित कोई पद्यांश या गद्यांश आता है, उसी में से उत्तर छांट के लिखने होते हैं तो लिख देंगे, यूं करके वो अभ्यास नहीं करते अपठित का। लेकिन अपठित के जो नंबर आते हैं छः छः बारह नंबर शुरुआती दौर के खंड ए के, उससे हाथ धो बैठते हैं या खिलवाड़ कर बैठते हैं। तो अपठित को हल्के में न लें, अभ्यास करें। चलिए, ये मेरा तीसरा पद है, इसका अभ्यास करके देखते हैं। यूं नहीं है कि ये पेपर में आएगा, बात यह कि इसके आधार पर हम सीखेंगे कि अपठित को कैसे हल करते हैं। तो मैंने एक तरीका बताया था पिछले वीडियो में, अगर आपने पिछले वीडियो का आ, को नहीं देखा है तो आपको लिंक दे रहा हूं मैं डिस्क्रिप्शन में, वो देख लें। क्योंकि शुरुआती दौर पर लगातार कंटिन्यूटी के साथ अगर देखते हैं, समझते हैं, तो ही कोई टॉपिक क्लियर होता है। यूं नहीं है कि एक टॉपिक देखा और पहले झटके में क्लियर हो जाएगा, ऐसा नहीं है। बहुत तप करना पड़ता है अच्छे नंबर प्राप्त करने के लिए, ठीक है। तो वो सोच बाहर निकालो कि नीचे कोई प्रश्न आता है तो इसी में से छांट के लिखने होते हैं, तो कोई पंक्ति ढूंढ करके उत्तर के रूप में लिख देंगे, ऐसा नहीं करना, ठीक है। तो अपठित को हल करते समय पिछले टॉपिक में या पिछले वीडियो मैंने बताया था कि ये जो पद्य की पंक्ति है, ये मुंह से तो पद्य की तरह बोलते रहो भले ही, लेकिन मन मन में गद्य की तरह समझते रहो। ये मैंने पिछले वीडियो में बताया था। तो यहाँ देखो, मैंने झुक नीचे को देखा तो झलकी आशा की रेखा। कवि कह रहा है कि जैसे नीचे की ओर देखा तो आशा की एक किरण झलकी, ठीक है। अब झलकी में लास्ट में ले आया, क्योंकि ये झलकना वर्ब है, वर्ब हिंदी वाक्य में लास्ट में ही आता है, ठीक है, लास्ट में आती है। तो मैंने झुक नीचे को देखा तो झलकी आशा की रेखा, विप्रवर स्नान कर, यानी स्नान करके, थोड़ा सा गद्य में समझते रहो इसको। विप्र किसको बोलते हैं? ब्राह्मण को। वर मतलब श्रेष्ठ, एक कोई ब्राह्मण सज्जन पुरुष, श्रेष्ठ पुरुष कहते हैं जिसको ब्राह्मण, तो वो स्नान करके चढ़ा सलिल, सलिल पानी को कहते हैं। कुछ शब्द तो आपके याद होने चाहिए। चढ़ा सलिल शिव पर, और अगर सलिल का अर्थ नहीं भी आता तो कोई बात नहीं, मैंने पहले ही कहा था कोई इतने पदों में से कोई एक दो शब्द नहीं आता तो कोई बड़ी बात नहीं है। मूल भाव समझना होता है, पूरे पद में क्या कहा जा रहा है, विषय क्या चुना है कहने का, तो एक शब्द से परेशान नहीं होना। इतना तो समझ रहे हैं कि शिव जी पर कुछ चढ़ाया गया है पूजा करके, बस।
आ गया ना, ब्राह्मण आ गया, शिव जी आ गया, चढ़ाने की बात आ गई, तो अंदाजा लगा लो कि कुछ चढ़ाया गया पवित्र चीज, ठीक है। तो शिव जी पर जल चढ़ाकर, चढ़ा सलिल शिव पर दुर्वादल। अब दुर्वादल का अर्थ नहीं पता, कोई बात नहीं, वैसे दुर्वा कहते हैं घास को, दूब को, ठीक है ना, वो पवित्र मानी जाती है। चलो नहीं आ रहा तो देखो यूं सोच लो कि चढ़ा सलिल शिव पर दुर्वादल तंदुल तिल, तो तिल हुआ, चावल हुआ, ये चीजें शिव जी पर चढ़ाकर, ठीक है। लेकर झोली आए ऊपर, फिर वो ऊपर की ओर आए, कौन? विप्रवर यानी ब्राह्मण, ठीक है। देख कर चले तत्पर वानर, और उसको बाहर निकलते हुए देखकर जो आसपास जो वानर वानर थे, बंदर, वो उसके पास दौड़े आए। द्विज, द्विज ब्राह्मण को ही कहते हैं। एक बार मैं रुक रहा हूं यहाँ, इस शब्द का अर्थ बता रहा हूं। द्विज, द्वि और जय, जय होता है जन्म लेने वाला, द्वि होता है दो बार, तो द्विज दो बार जन्म लेने वाला। तो एक तो पक्षी को कहते हैं, क्योंकि पक्षी एक बार तो जब अंडे देते हैं ना तब उसका जन्म होता है, फिर अंडे को तोड़ के बच्चे निकलते हैं तो दो बार जन्म होता है ना, तो द्विज पक्षी को कहते हैं, हाथी को भी कहते हैं और ब्राह्मण को भी कहते हैं। इनकी पूरी अंतर्कथा तो मुझे याद नहीं है, पर जैसे जनेऊ धारण करते हैं ना तो ब्राह्मण का दूसरा जन्म माना जाता है, ठीक है। तो द्विज कई अर्थों में काम आता है, ये दो बार जन्म लेने वाला, ठीक है। तो ब्राह्मण को कहते हैं। द्विज राम भगत शक्ति की आस, भजते शिव को बारह मास, बारह महीने शिव जी को भजते रहते हैं और राम का भगत है, और शिव जी से शक्ति मांगने के लिए वो मंदिर में गया है, शिव मंदिर पर, वहां दुर्वादल तंदुल तिल आदि चढ़ाए हैं, पानी वगैरह, जल, ठीक है ना, पानी नहीं बोलना, जल बोलना है, पवित्रता के लिए जल आता है, पानी साधारण अर्थों में बोलते हैं, तो जल चढ़ाते हैं, ठीक है। कर रामायण का पारायण जपते हैं श्रीमन नारायण, मतलब श्रीमन नारायण को जपते हैं, वो रामायण का पाठ करते हैं। अब पारायण कोई अर्थ आपके ध्यान में नहीं आया तो कोई बात नहीं, वैसे पारायण बोलते हैं पूजा पाठ का जो अंतिम विधान है वो करके, ठीक है। तो कर रामायण का पारायण जपते श्रीमन नारायण, तो एक शब्द का नहीं भी आ रहा तो मोटा मोटा याद रख लो यहाँ कि वो कह रहे हैं रामायण का नाम जप करके, ठीक है। मोटा मोटा अर्थ समझना होता है, क्योंकि जो अपठित दिए जाते हैं ना आपको नौवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं, तो वो ये आशा नहीं करता कि ये बच्चे पारंगत होंगे अपठित को हल करने में, लेकिन मोटा मोटा भाव समझ में आए उसकी बुद्धि ये देखी जाती है। ये आशा नहीं की जाती कि बच्चा प्रत्येक शब्द का अर्थ बताएगा, नहीं, ऐसा नहीं होता, क्योंकि बच्चा इतना साहित्यकार नहीं होता छोटी उम्र में, तो मोटी मोटी बात समझनी होती है। मेरे कहने का मतलब है कोई एक शब्द ना पता लगे तो परेशान नहीं होना, मूल भाव पकड़ना है, किसकी बात चल रही है, कथ्य, कथ्य को समझना है, ठीक है। अब आगे देखें, दुख पाते जब होते अनाथ, अनाथ होता ना तो दुख पाते, कहते कपियों के जोड़ हाथ। वो ब्राह्मण कभी दुखी होता ना तो बंदरों से कहता हाथ जोड़ करके, क्योंकि बंदर जो है वो भगवान के रूप ही मानते हैं, हनुमान जी के भगत, ठीक है। मेरे पड़ोस के वे सज्जन करते प्रतिदिन सरिता मज्जन, सरिता मतलब नदी, नदी में जाकर स्नान करते हैं सुबह सुबह, ठीक है, पड़ोस के सज्जन। झोली, ये जो है ना ब्राह्मण कवि का या लेखक का पड़ोसी है, ठीक है। झोली से पुए निकाल लिए बढ़ते कपियों के हाथ, मतलब वो बंदरों को पूड़े मालपुए है ना वो खिला रहा है। देखा भी नहीं उधर फिर कर, मुड़कर नहीं देखा पीछे की तरफ, किस तरफ, जिस ओर रहा वह भिक्षु इतर, दूसरी तरफ एक भिक्षु था, भिखारी था, उसकी तरफ नहीं देखा। बंदरों को मालपुए खिला दिए और वो भिखारी जो मांग रहा था पेट के लिए, भूखा था, उसको कुछ नहीं दिया। चिल्लाया क्या, किया दूर दानव, उसको तो दानव बोल दिया भिखारी को, जो भूखा था उसको दानव बोल दिया और चिल्लाकर दूर कर दिया, चल हट, और बंदरों को मालपुए खिला दिए। तब कवि के मुंह से निकल पड़ा कि वाह धन्य है श्रेष्ठ मानव, मतलब ये व्यंग्य है कि उस पर व्यंग्य किस कसा गया है ब्राह्मण पर कि मालपूड़े अपने लाभ के लिए और बंदरों को खिला दिए, लेकिन जो मनुष्य जो भिखारी भूखा था उसको कुछ नहीं दिया। तो यहाँ आप समझ गए होंगे मूल भाव को, ठीक है। आडंबरों पर व्यंग्य है, मूल बात क्या है, आडंबरों पर व्यंग्य है, ठीक है। अब देखो यहाँ मैंने क्या लिखा है, प्रिय विद्यार्थियों फिर वही प्रक्रिया रहेगी, दो तीन बार पढ़कर सार यानी स्थूल भाव मोटे तौर पर समझने का प्रयास करें। यहाँ पद्यांश में एक दो कठिन शब्द का अर्थ नहीं भी आ रहा तो घबराने की बात नहीं है, केवल आप तो पूरे पद में क्या बात सामने आ रही है उसे नोट करें, ठीक है। जो इस प्रकार है इसका सार मैंने बता दिया वैसे तो पूरा, लेकिन एक बार मैंने यहाँ लिख भी दिया है, पढ़ लीजिए दोबारा। मैंने दोबारा क्यों पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि मैंने पहले ही कह दिया पद को आप एक बार पढ़ते हो, फिर नीचे वाले प्रश्नों को देखकर वो लाइनें ढूंढते हो, फिर वो लाइनें उतार कर नीचे लिख देते हो। ऐसा नहीं करना, ऐसा करते ही आपकी पोल सामने आ जाती है और जांचकर्ता समझ जाता है कि ये कमजोर बच्चा है। तो सीधी पंक्तियां नहीं उतारनी, मतलब इसमें से उत्तर नहीं लिखना, इसको समझ कर जो दिमाग में बात आई है, जो कथ्य आया है, उसमें से उत्तर तैयार करने हैं। तो एक बार दोबारा देख लो इसका। कवि ने देखा कि श्रेष्ठ विप्र यानी ब्राह्मण शिव की पूजा अर्चना में लगा है और ब्राह्मण राम का भक्त है और शिव से शक्ति की आशा लगाए बैठा है, बारह मासों भजन करता रहता है, रामायण का जाप करता है और जब दुखी होता है तो बंदरों को, कपियों को अपनी झोली में से मालपुए निकाल कर पुण्यार्थ, पुण्य कमाने के लिए दे देता है। शुरू में तो कवि को आशा थी कि वह ब्राह्मण किनारे पर बैठे भूखे भिखारी को थैले में से कुछ खाने को मालपुए देगा, लेकिन ब्राह्मण ने देखते ही देखते भिखारी को तो चिल्लाते हुए दानव कहकर धुतकार दिया और पुए बंदरों को खिला दिए। तब कवि के मुंह से व्यंग्यात्मक रूप से निकला कि तुम ही एक श्रेष्ठ पुरुष हो।
अब देखो प्रश्न उत्तर, कवि ने नीचे क्या देखा, उसे उस दृश्य में क्या बात आशाजनक लगी? कवि ने पहले नीचे देखा तो उसे एक ब्राह्मण सज्जन नदी में स्नान करके शिवजी की पूजा अर्चना के बाद ऊपर आते दिखाई दिए। कवि के मन में आशा उत्पन्न हुई कि वह ब्राह्मण पुल पर बैठे दीन दुर्बल भिक्षुक को, भिखारी को कुछ खाने को देगा और उसकी भूख शांत हो जाएगी। ये देखा था पहले, ठीक है, ये आशा लगी उसको। दूसरा प्रश्न देखो, कवि ने विप्रवर की किन विशेषताओं का उल्लेख किया है? ब्राह्मण की कौन सी विशेषता बताई है? विप्रवर एक तो राम का भगत है, एक शिव का भगत है, ठीक है। प्रतिदिन स्नान करके रामायण पढ़ता है, ये उसकी विशेषता है। शिव पर दूब, घास, चावल, तिल और जल चढ़ाता है। वह दिखावटी पूजा करता है, उसमें मानवता की कोई जगह नहीं है, सिर्फ कर्मकांड से पुण्य कमाना चाहता है। ये समझ गए, ये सारी बात समझ में आई ना? अब इसमें कौन सी, कौन सा उत्तर है जिसकी मैंने पंक्तियां सीधी की सीधी उठाकर लिखी है? नहीं लिखी ना। अब ये किन विशेषताओं को, तो यहाँ आप विशेषता ढूंढते रहो, भले विशेषता दिखेगी नहीं, वो तो तब दिखेगी जब इसका भाव समझ में आएगा। तो भाव समझना जरूरी है। यूं मत सोचें कि अपठित गद्यांश आता है उसमें से छांट के लिखना है, छांट के लिख देंगे, यूं नहीं होता। इतना सरल होता तो फिर आपकी बारहवीं क्लास में क्यों, ये तो तीसरी क्लास का बच्चा ही कर देता। तो थोड़ा गंभीर होकर अभ्यास करने की आवश्यकता है। रोज घंटा आधा घंटा या बीस मिनट एक अपठित करके देखा करें, पांच सात करके देख लेंगे तो अभ्यास हो जाएगा, ठीक है। तीसरा प्रश्न देखें, कवि की आशा निराशा में कैसे बदल गई? कवि को आशा थी कि धर्म का वह पुजारी जरूर धर्म निभाएगा और भूखे भिखारी को पूजा के बाद कुछ मालपुए देगा, मगर जब ब्राह्मण बाहर निकलकर सारे पुए बंदरों को देने लगा तो कवि की आशा निराशा में बदल गई। कवि के इस कथन धन्य श्रेष्ठ मानव, ये जो अंतिम कथन है, इस कथन में निहित भाव को बताओ, तो बता दिया मैंने, व्यंग्य है, ठीक है ना। कवि ने जब देखा कि ब्राह्मण ने पूजा करके पुण्य कमाने हेतु पुए बंदरों को दे दिए, मगर वहां बैठे दीन दुर्बल भूखे भिक्षु की तरफ देखा भी नहीं, तब कवि के मुंह से स्वतः ही निकल पड़ा, धन्य हो हे मानव श्रेष्ठ। यह व्यंग्य से परिपूर्ण वाक्य है। कवि ने धर्म की ऐसी आस्था पर करारा व्यंग्य किया है जो मनुष्य की उपेक्षा करके पशुओं की चिंता करती है। अन्य विद्यार्थियों के लिए शेयर जरूर कर दें। कुछ एक पद का अभ्यास करवाने की कोशिश करूंगा, ठीक है।